Hello friends, मेरे channel Fashion study में आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग वस्त्रों की मानक क्रिया से रिलेटेड अपना पार्ट सेकंड। पार्ट फर्स्ट मैंने अपनी पहली वीडियो में पढ़ाया था आप लोगों को, पार्ट सेकंड के क्वेश्चन में अपनी इस वीडियो में लेके आई हूँ। जिसको भी पार्ट फर्स्ट पढ़ना है मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया, आप लोग वहाँ से लिंक लेके पार्ट फर्स्ट को पढ़ सकते हैं। और इसी तरीके से अगर आगे भी आप लोग मेरी वीडियो से जुड़े रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल बटन को प्रेस कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर इलेवन से अपना क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर इलेवन है हमारा, डेकोरेटिव स्लीव का प्रयोग किस गारमेंट में करते हैं। देखिए इसमें डेकोरेटिव स्लीव का प्रयोग पूछा गया है। ऑप्शन ए है लेडीज शर्ट, ऑप्शन बी है ब्लाउज, ऑप्शन सी है झाबला, ऑप्शन डी है सनसूट। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option B blouse. Decorative sleeve का प्रयोग किस गारमेंट में करते हैं? ब्लाउज में करते हैं, इसीलिए option B is the correct answer. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग अपना। हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, पादरियों की पोशाक में कौन सी स्लीव का प्रयोग करते हैं। देखिए इसमें पादरियों की पोशाक में पूछा गया है कौन सी स्लीव का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन ए है किमोनो, ऑप्शन बी है पफ, ऑप्शन सी है रेगनल, ऑप्शन डी है हाफ स्लीव। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए किमोनो। पादरियों की पोशाक में कौन सी स्लीव का प्रयोग करते हैं? किमोनो स्लीव का प्रयोग करते हैं। और देखिए मैं आपको यहाँ पे ये बता दूं, ये जो किमोनो स्लीव होती है ये मेगा स्लीव का ही एक रूप होता है, ठीक है। और जो है किमोनो स्लीव पादरियों की पोशाकों में तो यूज़ होता होता है, इस समय जो है इसका जो है इस बाजू का स्टाइल गाउनों में भी लिया जाने लगा है, बच्चों की पोशाकों में भी बनाया जाने लगा है। लेडीज काफ्तान, देखिए ये किमोनो का ही एक उदाहरण है। आप लोगों ने देखा होगा किमोनो स्लीव जैसी होती है, लेडीज़ काफ्तान एक एग्जाम्पल है किमोनो का, ठीक है। अगर थोड़ा सा भी क्वेश्चन टर्न कर दिया, पूछा गया लेडीज़ काफ्तान किसका उदाहरण है और आपको ऑप्शन में दे दिया kimono, puff, raglan, half sleeve, तो आप तुरंत के तुरंत आंसर क्या करेंगे? किमोनो करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन किसी भी तरीके से घुमा के दे सकता है आप लोगों को, तो इसलिए पूरी की पूरी आपको जानकारी होनी चाहिए क्वेश्चन के बारे में। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग अपना। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, बेल्ट पॉकेट प्राय किस गारमेंट में लगती है। देखिए बेल्ट पॉकेट के बारे में इसमें पूछा गया है। ऑप्शन ए है नेहरू जैकेट, ऑप्शन बी है जर्किन, ऑप्शन सी है कमीज, ऑप्शन डी है उक्त में कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए नेहरू जैकेट। देखिए नेहरू जैकेट में बेल्ट पॉकेट का प्रयोग होता है और ये भी आप लोग ध्यान रखिए, नेहरू जैकेट के बाएं हाथ पे लगाई जाती है। ये जो बेल्ट पॉकेट होती है ये नेहरू जैकेट के बाएं हाथ पे लगाई जाती है। अगर पूछ भी लिया गया कभी बेल्ट पॉकेट नेहरू जैकेट की किस तरफ लगाई जाती है, तो बाएं हाथ की तरफ लगाई जाती है, ध्यान रखिएगा आप लोग, ठीक है। नेहरू आ, क्वेश्चन है यहाँ पे बेल्ट पॉकेट प्राय किस गारमेंट में लगती है, तो option A is the correct answer, Nehru jacket. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग अपना।
हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, ढीली बाजुओं को कसने के लिए बॉटम में क्या प्रयोग करते हैं? देखिए इसमें ढीली बाजू को कसने के लिए पूछा गया है। ऑप्शन ए है पट्टियाँ, ऑप्शन बी है कफ, ऑप्शन सी है तिरछी शेप, ऑप्शन डी है डिज़ाइन। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी कफ। ढीली बाजुओं को कसने के लिए बॉटम में क्या प्रयोग करते हैं? कफ का प्रयोग करते हैं, इसीलिए option B is the correct answer. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है हमारा, पफ बाजुओं का प्रयोग प्राय किन वस्त्रों में करते हैं? देखिए इसमें पफ बाजुओं का प्रयोग पूछा गया है। ऑप्शन ए है बच्चों के, ऑप्शन बी है लड़कों के, ऑप्शन सी है पुरुषों के, ऑप्शन डी है उक्त सभी के। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए बच्चों के। पफ बाजुओं का प्रयोग किन वस्त्रों में करते हैं? बच्चों के में करते हैं। और देखिए आप लोग यहाँ नोट भी कर सकते हैं, पफ बाजू को अन्य नाम से भी बुलाते हैं, उसके बारे में भी आप लोग जान लीजिए। पफ बाजू को गुब्बारे वाली बाजू, चुन्नट वाली बाजू, फुली बाजू आदि नामों से भी जाना जाता है। ठीक है, आप लोग नोट करना चाहते हैं तो आराम से इसको नोट कर लीजिए। मान लीजिए क्वेश्चन थोड़ा सा अगर टर्न कर देता, यहाँ पे दे देता, पफ बाजू की जगह अगर दे देता गुब्बारे वाली बाजू का प्रयोग, चुन्नट वाली बाजू का प्रयोग, फुली बाजू का प्रयोग प्राय किन वस्त्रों में करते हैं, तो सबका आंसर एक ही होगा, बच्चों के। ठीक है, तो इसीलिए आपके, आपको पफ बाजू के अन्य नाम भी जानने बहुत ज़रूरी हैं। और क्वेश्चन है पफ बाजू का प्रयोग प्राय किन वस्त्रों में करते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए बच्चों के। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग अपना। हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, बेल स्लीव का प्रयोग किन के वस्त्रों में करते हैं? देखिए यहाँ बेल स्लीव के बारे में पूछा गया, जैसे कि नाम से ही है, बेल स्लीव मीन्स घंटी नुमा, घंटी के आकार की स्लीव का प्रयोग किनके वस्त्रों में करते हैं? ऑप्शन ए है लेडीज शर्ट, ऑप्शन बी है कॉम्बिनेशन, ऑप्शन सी है पुरुषों की शर्ट, ऑप्शन डी है ठोके वाली शर्ट। तो इसका करेक्ट आंसर है option A ladies shirt. Bell sleeve का प्रयोग किनके वस्त्रों में करते हैं? लेडीज शर्ट में करते हैं, इसीलिए option A is the correct answer. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, फुल अदोला बाजू में किस ट्रिमिंग का प्रयोग करते हैं? ऑप्शन ए है पाइपिंग, ऑप्शन बी है किनारी, ऑप्शन सी है जोड़, ऑप्शन डी है ए तथा बी दोनों। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी ए तथा बी दोनों। फुल अदोला बाजू में पाइपिंग का भी किनारे का दोनों का दोनों यूज करते हैं, इसीलिए option D is the correct answer, A तथा बी दोनों। ठीक है, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग अपना। हमारा क्वेश्चन नंबर एटीन है, डैश स्लीव कपड़ों में अलग से नहीं काटी जाती है। देखिए इसमें उस स्लीव के बारे में पूछा गया है जो कपड़ों में अलग से नहीं काटी जाती है। ऑप्शन ए है रेगनल, ऑप्शन बी है सादी, ऑप्शन सी है मेगा, ऑप्शन डी है पेटल। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी मेगा। जो मेगा स्लीव होती है वो कपड़ों में अलग से नहीं काटी जाती है, इसीलिए option C is the correct answer. Question number nineteen है, कैफरी पर प्राय कैसी पॉकेट लगती है? देखिए इसमें कैफरी पर पूछा गया है कैफरी पर प्राय कैसी पॉकेट लगती है।
ऑप्शन ए है कट पॉकेट, ऑप्शन बी है बेल्ट पॉकेट, ऑप्शन सी है पैच पॉकेट, ऑप्शन डी है सिंगल बोन पॉकेट। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी पैच पॉकेट। कैफरी पर कैसी पॉकेट लगती है? पैच पॉकेट लगती है, इसीलिए option C is the correct answer. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, कपड़े के दोषों को छिपाने के लिए क्या-क्या प्रयोग कर सकते हैं। देखिए इसमें कपड़े के दोषों को छिपाने के लिए पूछा गया है क्या-क्या प्रयोग कर सकते हैं। ऑप्शन ए है पैच पॉकेट, ऑप्शन बी है कट पॉकेट, ऑप्शन सी है बेल्ट पॉकेट, ऑप्शन डी है वॉच पॉकेट। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए पैच पॉकेट। कपड़े के दोषों को छिपाने के लिए हम लोग पैच पॉकेट का यूज़ करते हैं, इसीलिए option A is the correct answer. तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। इससे आगे के क्वेश्चन मैं अपना नेक्स्ट चैप्टर नेक्स्ट वीडियो में लेके आऊँगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you.